नमस्कार, मैं संजीव कुमार। आज सत्य कहूँ तो एक संन्यासी के संस्मरण, इसके दूसरे अंश को संक्षेप में प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूँ। इसके लेखक हैं ओम स्वामी। 1990 के दशक में अपने सांसारिक सपने साकार करने के उद्देश्य से एक 18 वर्षीय युवक ने ऑस्ट्रेलिया की ओर प्रस्थान किया और वहाँ स्थापित होने के लिए कठिन संघर्ष का मार्ग चुना, क्योंकि उसके पास न तो धन था और न ही कोई अन्य सहायता। दो ही वर्ष बाद वह दो लाख पचास हज़ार डॉलर प्रति वर्ष की आय अर्जित करने लगे और 26 वर्ष की आयु में ही उनकी गणना धनी व्यक्तियों में होने लगी। परंतु यह उनका मंजिल नहीं, वरन एक पड़ाव मात्र था। आठ वर्ष की आयु में उन्होंने स्वप्न में ईश्वर के दर्शन पाए। इस स्वप्न ने उनके अंतर में ईश्वर से मिलन तथा दिव्य के साकार दर्शन की एक गहरी लालसा पैदा कर दी। उन्होंने ज्योतिष, गहन अध्ययन तथा तंत्र की साधना की, किंतु कोई भी उन्हें ईश्वर के दर्शन नहीं करा सका। वे कुंठित हो उठे और अपनी व्याकुलता से ध्यान हटाने के लिए सांसारिक क्रियाकलापों की ओर उन्मुख हुए। वर्षों तक एक अच्छा जीवन जीने के पश्चात उन्होंने यह पाया कि वे अपने अंतर्मन में छिपी अशांति की और अधिक उपेक्षा नहीं कर सकते थे। सांसारिक सुख अंतर की शून्यता नहीं भर सकते थे। वे भारत वापिस आ गए और अंततः उन्होंने वही किया जिसे वे सदा करना चाहते थे। वे संसार का त्याग कर एक संन्यासी बन गए।
ओम स्वामी ने हिमालय की घोर निस्तब्धता तथा एकाकीपन के बीच तीव्र ध्यान की गहन साधना की। जलवायु की जलवायु की भयानक प्रतिकूलताओं तथा वन्य प्राणियों की निकटता के कारण मृत्यु प्रायः आसन्न जान पड़ती। अंततः साधना के बल पर उन्होंने उसे प्राप्त किया जिसे हम परम सत्य से साक्षात्कार कहते हैं। मुझे जिसकी तलाश थी, वह मैं स्वयं ही हूँ। यह वर्तमान की चुनौतीपूर्ण तथा भ्रामक युग में यह एक आध्यात्मिक जीवन के निर्माण के विस्मयकारी संस्मरण है। सत्य कहूँ तो अपनी जीवन यात्रा में आप जहाँ भी हों, यह पुस्तक आपका पथ आलोकित कर देगी। मेरे स्वप्न में आए एक महात्मा जब वास्तव में मुझसे मिले तो मैंने उनसे पूछा, मुझे सिद्धि क्यों नहीं मिल रही? उन्होंने कहा, क्योंकि तुम अंतिम लक्ष्य पर केंद्रित न होकर छोटी छोटी उपलब्धियों की ओर भाग रहे हो। यदि तुम सूर्य को प्राप्त कर लो तो प्रकाश तो स्वयं ही प्राप्त हो जाएगा। एक विद्वान व्यक्ति, प्रोफेसर एपी शर्मा, जो अंग्रेज़ी साहित्य में पीएचडी थे। उम्र का अंतर था, परंतु मित्रता हो गई थी, क्योंकि हम दोनों भविष्य दृष्टा थे। उनके निर्देश थे, जब तुम लिखते हो तो तुम्हारे लेखन में इतनी कसावट हो कि यदि कोई तुम्हारे किसी एक वाक्य से एक अल्प विराम भी हटाना चाहे तो वह पूरा पैराग्राफ फिर से लिखने की आवश्यकता आ पड़े। और जब तुम बोलते हो तो तुम्हें संघर्ष करना पड़े, इसलिए नहीं कि तुम वैसे शब्द नहीं सोच सकते जिनसे तुम खुद को अभिव्यक्त कर सको।
बल्कि इसलिए कि तुम्हारे मन में इतने सारे शब्द आ रहे हों कि तुम्हें उनमें सबसे सटीक शब्दों का चयन करना पड़े। इसी प्रकार बातों बातों में व्यवसायी प्रवेश सिंगला से मेरी दोस्ती हो गई थी। यद्यपि आयु में वो अधिक थे। जब मैंने स्टॉक में निवेश करने और लाभ कमाने के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा, तुम केवल तभी लाभ हासिल कर सकोगे जब तुम हानि उठाने को तैयार रहोगे। धन्यवाद, नमस्कार, शेष अगले अंक में।